घर में हमेशा ऊपर नीचे वाले ब्रेट बच जाते हैं, जिनको घर में कोई खाना पसंद नहीं करते हैं, तो इससे आज हम बहुत ही मज़ेदार सा एक स्नाक बनाएंगे, इसके लिए ना मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है और मैं इसमें डाल रही हो एक ग्लास पानी, तो करीब तीन ब्रेट का यूज कर रही हो यहाँ पर, इनको हम हलका सा दबा देंगे, जिससे की ना यह सोरे सॉफ्ट हो जाएं, तो देखे हमारा ब्रेट जो हलका सा सॉफ्ट हो गया है, और अब हम इसमें डाल देंगे करीब आधा कप रवा या सूजी, तो आपके पास जो जिस भी तरह की सूजी हो आप डाल सकते हो, मोटी या फिर बारीक वाली, साथ में डाल देंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, और बस इन चीजों को बहुत अच्छे से मिला के इनका एक डो टैप का तयार कर लेंगे, तो अच्छे से मिलाईए का जिससे सूजी और जो गाड़ा करना है हमें, और यहां पे नहीं हमने आटा ब्रेड यूज की है, आपके पास जो भी ब्रेडो आप इस रेसिपी में इस्तमाल कर सकते हो, तो यह देखिए हमारा मिक्षर बिल्कुल तयार है, इसने पैन के एजिस छोड़ने शुरू कर दिया है, तो हम गैस को अलू रखे ते, तो मैं फटा-फट इसकी स्टफिंग तियार कर देए हूँ, तो यह दे के आलू को मैंने थोड़ा सा मैश कर लिया है, और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा बारी क्या हुआ प्यास, अगर प्यास खाते हैं तो डाले, नहीं खाते हैं तो छोड़ सकते हैं, इसमें डाल देंगे धेर सारा हरा धनिया, और साथ में डालेंगे कुछ मसाले, तो सबसे पहले मैं डाल दूँगी इसमें थोड़ा सा नमक, आधी टीस्पून के करीब लाल मिर्ची का पाउडर, एक चमच भरके धनिया पाउडर, एक चमच अमचूर पाउडर य बहुत अचे से मिक्स कर लेंगे, तो आज ये सटपिंग ना मैं बिना भूने बना रही हूँ, तो आप इसको भून के भी बना सकती हो, मैंने देखा टेस्स में बहुत जादा अंतर नहीं आता है, और मुझे ये फटा फट बनाना है, इसलिए मैं बिना भूने बना रही अब हम क्या करेंगे, अपने हातों में हलका सा तेल लगा लेंगे, जिसे की मिक्षर हमारे हातों में ना चिपके, और थोड़ा-थोड़ा मिक्षर लेके, हम इसके स्क्वार्स तयार करेंगे, इस तरह से, तो आप कोई भी शेप की पैटी बना सकते हो, पर मैं सोचनी हूँ स्क्वार शेप बनाया जाए, थोड़ा डिफरेंट, जो देखने में बड़ा खुबसूरत लगता है, तो बस पतला इस तरह का स्क्वार तयार करना है, तो इस मसाले से मैं सारे स्क्वार्स तयार कर लूँगी, तो इदे कि हमारी स्टफिंग बिल्कुल तयार है, हम इसको स तो इसी स्टेश पे हमें इसे अच्छे से गूत लेना है, जैसे कि हम रोटी का आटा गूतते हैं बिल्कुल उसी तरह से, और अब क्या करेंगे ना, इसकी छोटी-छोटी इस सरह से लोईया बना के तयार कल लेंगे, यह जो ब्रेट की हम पाटी बनाने वाले है एक तो यह आसान बहुत है, और बहुती क्रिस्पी और मज़दार बनती है, और जो हमारा ब्रेट बढ़ा होता है वो भी यूज हो जाता है, आप मुझे बताएगा आप बचे हुए ब्रेट का क्या बनाते हो, मैं कभी-कभी इसके भटूरे भी बनाती हूँ, मैंने रिस्पी पोस्ट इसे की बेलते समय यह चिपके नहीं, और बस हम अपनी एक लोई लेंगे, और इसको हमें बेल लेना है, तो अगर आपके पर रोटी मेकर है तो यह काम बहुत पटा-पट हो जाएगा, अगर आप इनको कचारियों जैसे बनाना चाहते हो तो जैसे सिंपल कचारी बढ़ते ह आप इस तरह बना सकते हो, पर आज हम इनको बिल्कुल अलग तरह से बना रहे हैं, तो बस यह देखे, मैंने इसको काफी पतला बेल लिया है, और जो स्टफिंग हमने तियार किती है, अम इस तरह से से सेंटर पे रखेंगे, और यह देखे, इस तरह से फोल्ड कर देंगे, तो फोल्ड करके अच्छे से चिपकाते जाएंगे, जिससे कि फ्राइ करते समय ना खोले नहीं, और यह ना काफी सॉफ्ट होता है तो बस हम हातों से दुबारा से इसको अच्छे से शेप देदेंगे, तो इदे के मैंने सारे पॉकेट्स तयार कर लिये हैं, और आईए इन इन को आप फ्राई करते हैं, इनको फ्राई करने के लिए बैल यहाँ और IN zu erf ही पांद ही और बस इन qo फोकेट्स को इसमें डाल देंगे आप चाहवो तो इसको एर फ्राइब निया पिर मेरी तरह उप इसको शैलो message तो बस हमें क्या करना है इनको उलटते पलटते हुए एकदम गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प होने तक सेख लेना है तो बहुत ही मज़दार और टेस्टी स्नाग बनके तयार होता है तो एक बार ट्राइ करके जुरूर देखिएगा तो इसके हमारी पैटी बनकर बिल्कुल त अच्छे से सिख चुकी है तो बस हम इनको निकाल लेंगे तो इदे के हमने बची हुई ब्रेट से कितनी चल्दी से बहुत ही यमी और टेस्टी नाश्ता तयार किया है तो आप इसको केचप या चेटनी किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हो मैंने थूड़ी सी हरी चेटनी बना कि अबड़ी से गाल सते है ए यम इड डोल आते हैं तो हम इस कितनी चाल सकते हैं बना से सिरिक संञ लेगी से थेड़ी ूहरी बहारी तरेस है है तो ब appelle किता है मा का मा बाहरी यमीन रहरी kayak है प्रेगने 250बष्ष्य है ठो आजगले च वारी और भी सकते हैं आब